क्वेश्चन है आपका, किसी घड़ी में आठ बजे और नौ बजे के बीच किस समय पर मिनट और घड़ी घंटे की सुई परस्पर संपाती होगी? मतलब घंटे की सुई और जो मिनट की सुई है वो आपकी एक दूसरे के ऊपर होगी, वो समय आपको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक घड़ी बना लेते हैं जिसमें समय कितना बजेंगे, हम आठ बजाएंगे। तो आठ बजे आपकी घड़ी यहाँ पर होगी, घंटे की सुई और मिनट की सुई ऊपर होगी। तो वर्तमान में इसमें कितने डिग्री का एंगल है, तो इसमें आपका दो सौ चालीस डिग्री का एंगल है। तो यहाँ पर दो सौ चालीस डिग्री हमने लिख दिया, क्योंकि एक खाने में आपका तीस डिग्री का एंगल होता है। तो यहाँ पर घंटे की सुई आठ पर है, तो यहाँ से हम चलेंगे तो टोटल मिलाकर कितने खाने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे। आठ को तीस से गुणा किया तो आपका दो सौ चालीस डिग्री का एंगल आ गया। और ये एंगल आपको चलाना पड़ेगा मिनट वाली सुई को, तब ये सुई घंटे वाली सुई पर आ पाएगी। तो आप सभी जानते हैं मिनट वाली सुई आपकी एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनाती है और ये घंटे वाली सुई आपकी एक मिनट में आधा डिग्री का कोण बनाती है। तो इनकी रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, छः माइनस एक बटा दो हो जाएगी। इसे सोल्व करोगे तो छः दूनी बारह, बारह में से एक घटाया ग्यारह आ गया, तो ग्यारह बटा दो डिग्री हो जाएगा स्पीड मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई की। टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। तो टाइम क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर डिस्टेंस आपकी दो सौ चालीस डिग्री हो जाएगी और रिलेटिव स्पीड आपकी ग्यारह बटा दो हो जाएगी। तो यहाँ पर दो को ऊपर गुणा करेंगे तो चार सौ अस्सी हो जाएगा, चार सौ अस्सी बटा ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह का भाग देंगे तो ग्यारह चौके चौवालीस हो जाएगा, चार जीरो उतारेंगे चालीस हो जाएगा, चालीस में भाग देंगे तो ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा और बचा सात तो सात सही ग्यारह हो जाएगा। तो समय आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पर आठ तो आपका बच चुका है, आठ बजे बाद आपका जो मिनट है वो तैंतालीस सही सात बटा ग्यारह होगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो सी हमारा दिए गए क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। क्वेश्चन है आपका, कितने त्रिभुज है दिए गए फिगर में, ये आपको यहाँ पर काउंट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं जो आपका शीर्ष है उससे कितनी रेखाएं खींची गई है, उससे आपकी दो रेखाएं खींची गई है। और इस डायग्राम में आपके आधार कितने हैं, तो आधार आपके दो है, एक नीचे वाला आधार और ये ऊपर वाला आधार। तो सिंपल सा इसमें जो शीर्ष से खींची गई रेखाएं हैं वो आधार को कितने भागों में डिवाइड करती है वो हम लिखेंगे। तो एक दो तीन, तीन भागों में डिवाइड करती है। इसी प्रकार सेकंड वाले आधार को भी एक दो तीन भागों में डिवाइड करती है। अब सबको हम आपस में जोड़ देंगे तो एक प्लस दो आपका तीन हो जाएगा और तीन और तीन आपका छः हो जाएगा। तो नीचे वाले आधार की वजह से छः त्रिभुज बनेंगे। इसी प्रकार ऊपर वाले आधार को जोड़ेंगे तो एक और दो तीन, तीन और तीन छः, तो ऊपर वाले आधार की वजह से भी यहाँ पर छः त्रिभुज बन जाएंगे। तो नीचे वाले आधार से छः त्रिभुज बने, ऊपर वाले आधार से छः त्रिभुज बने, तो टोटल त्रिभुज कितने हो गए, बारह हो गए, जो कि हमें ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो सी हमारा दिए गए क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। आपका लुप्त अंक ज्ञात कीजिए, जिसके लिए आपको यहाँ पर तीन बाई तीन की एक टेबल गिवन है, जिसमें आप बीच का एक अंक मिसिंग है, ये मिसिंग नंबर आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर कॉलम फर्स्ट और कॉलम थर्ड का प्रयोग करते हुए आपको सेकंड वाला कॉलम यहाँ पर जनरेट करना है, जिससे आपका मिसिंग नंबर आपको फाइंड आउट हो जाएगा। तो इसे हम यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले आपका बारह लिखा गया है और ये लास्ट में आपका इक्कीस लिखा गया है और बीच में आपका सैंतालीस लिखा गया है। तो आपको यहाँ पर सैंतालीस में आप देख पा रहे हैं, चार और सात देख पा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बारह में चार का भाग देते हैं तो चार तिया बारह, तीन बार आपका भाग जाता है। इसी प्रकार इक्कीस में हमें सात का भाग देते हैं तो सात तिया इक्कीस, तो यहाँ पर तीन बार हमारा भाग जाता है। तो हमने बारह में पहले चार का भाग दे दिया और इक्कीस में हमने सात का भाग दिया। सिमिलर आगे हम देखते हैं तो दस में कितने का भाग देंगे, दस में पहली संख्या पाँच का भाग देंगे तो पाँच दूनी दस दो बार जाएगा। इसी प्रकार ही चार में हम कितने का भाग देंगे, दो का भाग देंगे तो दो दूनी चार, दो बार जाएगा। तो इधर भी आपको दो प्राप्त हुआ, इधर भी आपको दो प्राप्त हुआ, मतलब सिमिलर नंबर यहाँ पर आपको प्राप्त हो रहा है। अब आपको क्वेश्चन चिन्ह का मान फाइंड आउट करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने पड़ेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए देखते हैं, सोलह, तो चौंसठ में एक का भाग देंगे चौंसठ आ जाएगा, चौबीस में छः का भाग देंगे तो चार आएगा, तो ऑप्शन ए तो नहीं होगा। इसी प्रकार ऑप्शन बी भी नहीं होगा, क्योंकि चालीस में जीरो है, जीरो का भाग देंगे तो इन्फिनिटिव हो जाएगा। इसी प्रकार ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा, क्योंकि चौंसठ में छः का पूरा पूरा भाग नहीं जाता है। अब ऑप्शन नंबर डी को हम चेक करते हैं, तो चौंसठ में हमने सबसे पहले आठ का भाग दिया तो आठ ट्वेंटी चौंसठ आठ बार आपका भाग गया, और चौबीस में हमने तीन का भाग दिया तो तीन अंटे चौबीस आठ बार भाग गया, मतलब दोनों में आपका जो भागफल आ रहा है वो सेम आ रहा है। तो ये क्वेश्चन चिन्ह का हमारा मान तिरासी हो जाएगा और ये आपको ऑप्शन नंबर डी में गिवन है। तो दिए गए क्वेश्चन का हमारा तिरासी आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा? इसके लिए आपको यहाँ पर एक नंबर सीरीज गिवन है और यहाँ पर आपका एक नंबर मिसिंग है जो कि आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो हम संख्याएं सबसे पहले लिखते हैं, इकतीस, सैंतीस, इकतालीस, तिरालीस और उसके आगे खाली स्थान है और आगे आपका तिरपन लिखा गया है। तो यहाँ पर आपने संख्याएं गौर से देखी तो ये सभी कैसी संख्याएं हैं, ये आपकी अभाज्य संख्याएं हैं, मतलब ऐसी संख्याएं हैं जिसमें या तो स्वयं का भाग जाता है या एक का भाग जाता है। तो इकतीस के बाद में अभाज्य संख्या सैंतीस आती है, सैंतीस के बाद में इकतालीस आती है, इकतालीस के बाद में तिरालीस आती है और तिरालीस के बाद में अभाज्य संख्या कौन सी आती है, आपकी सैंतालीस आती है और सैंतालीस के बाद में तिरपन आती है। तो यहाँ पर अभाज्य संख्या सैंतालीस हमारी हो जाएगी, जो कि हमें ऑप्शन नंबर डी में गिवन है। तो डी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।